बॉलीवुड की आन बान शान Shahrukh Khan, जिनकी फिल्म पठान ने अब हम सभी के बीच में रच दिया है बड़ा इतिहास। जी हां दोस्तों, काफ़ी जल्द हमारी पठान फिल्म, मुझको लगता है कि फिल्म बाहुबली 2 का भी रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। अगर आपको याद नहीं तो आपको बता दें कि बाहुबली ने हम सभी के बीच में हिंदी वर्जन में 511 करोड़ रुपए कमाए थे। और दोस्तों मुझको लगता है कि कहीं ना कहीं अब पठान मूवी उस मूवी का रिकॉर्ड तोड़ने वाली है, क्योंकि दोस्तों फिल्म के जिस तरीके से कलेक्शन देखने के लिए मिल रहे हैं वो वाकई में काबिल तारीफ है। जबकि दोस्तों फिल्म ने अपने 4 दिनों में ही वो इतिहास रच दिया जो कि बॉलीवुड की अभी तक कोई भी बड़े एक्टर की फिल्म नहीं रच पाई है। जी हां दोस्तों, Shahrukh Khan is back और दोस्तों अपने साथ में वो बॉलीवुड को भी बैक लेके आ चुके हैं। जबकि दोस्तों बात करी जाए तो बॉलीवुड को हर कोई बाइकआउट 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 कर रहा था, पर दोस्तों वो कहते हैं ना कि जब ब्रह्मास्त्र हम सभी के बीच में रिलीज होती है तो उसके बाद में एक अस्त्र चलता है और दोस्तों वो है पठान। दोस्तों आपको बता दें कि पठान मूवी ने वो करके दिखा दिया है जो कि अभी तक हमारे बॉलीवुड के काफ़ी बड़े एक्टर Salman Khan भाई या फिर आमिर भाई भी नहीं कर पाए। चलिए दोस्तों नजर डालते हैं फिल्म के कलेक्शन की तरफ और दोस्तों बताते हैं आपको कि फिल्म ने कितना कमाया। सत्तावन करोड़ नब्बे लाख रुपए कमाए। वहीं पर दोस्तों फिल्म को हमको दूसरे दिन का जो कलेक्शन देखने के लिए मिला वो हमको देखने के लिए मिला लगभग सत्तर करोड़ पचास लाख रुपए। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने अपने तीसरे दिन उनचालीस करोड़ पच्चीस लाख रुपए का आंकड़ा पार करा और दोस्तों फिल्म ने अपने चौथे दिन कमाए हैं लगभग तिरपन करोड़ सैंतालीस लाख रुपए। इसी के साथ दोस्तों अगर बात करें फिल्म के पांचवें दिन की तो दोस्तों फिल्म में संडे को कारोबार करते हुए नजर आई है लगभग इकसठ करोड़ रुपए। और दोस्तों यह फिल्म अपने छठे दिन यानी कि दोस्तों सोमवार को कारोबार करते हुए नजर आ रही है लगभग 20 करोड़ रुपए का, जिसके चलते दोस्तों यह फिल्म अपने 6 दिनों में इंडिया का नेट कलेक्शन कर चुकी है 301 करोड़ रुपए। और दोस्तों फिल्म का पूरी दुनिया भर से वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है 520 करोड़ रुपए, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि फिल्म एक काफी बड़ी ब्लॉकबस्टर साबित हो चुकी है। तो दोस्तों अगर आपने फिल्म पठान को देख लिया तो आपको मूवी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।